इस question में यह बोल रहा है देखो beam कौन सी है वो beam जो है वो cantilever है और उसका length L है flexural modulus दिया हुआ है ध्यान देना flexural modulus क्या होता है देखो जब E I होता है E और I का multiplication होता है तो उसको बोलते है flexural modulus अब इसमें I जो है वो moment of inertia होता है अगर तुम लोग bending का concept भूल रहे होगे तो जा करके drive पर lectures देख लेना ताकि वो bending का सारा concept याद हो जाए अब यह जो इसमें E है वो young's modulus है जब इनका आपस में multiple ही होता है तब हम कहते हैं flexural modulus अच्छा इसका काम क्या होता है देखो flexural modulus यह बताता है जैसा कि हम तुम बताया है पिछले classes में कि E जो होता है उसका काम क्या होता है E आपको बताता है कि अगर कोई बार है उसको आप लंबा करना चाहते हैं या उसको दबाना चाहते हैं तो वो जो बार है वो कितना register करेगा मतलब कितना मना करेगा उस चीज को बताते हैं इसे ठीक वैसे ही अगर कोई चीज है आप उसको फोर्स लाके बेंड करना चाहते हैं तो वो बेंडिंग को कितना मना कर रहा है रिजिस्ट कर रहा है रिजिस्टेंस तो उसको हम लोग इस फिल से समझो की याई का वो मतलब होता है ठीक है अब देखो अब यह जो पॉइंट लोड लगेगा कोई नो कोई पॉइंट लगा जा रहा है तो पॉइंट लगने से अफकोर्स मतलब अगर मानलों की कैंटी लीवर ऐसा है तो उसके उपर पॉइंट लगा दो तो उसमें डिफ्लेक्शन आ जाएगा तुम उसमें यूडियल लगा दो तो दिफ्लेक्शन आ जाएगा तुम कोई चीज डिफ्लेक्शन आ जाएगा तो उसकी डिफॉर्मेशन की वज़ा से उसके अंदर जो इनर्जी इस्टोर हो जाती है उसको हम लोग कहते हैं इस्ट्रेन इनर्जी अब कॉनसेट यह है कि किस वज़ा से वो चीज डिफॉर्म हो रही है समझ रहे हो ना मतलब उसको लंबाई में चेंज कर रहे हो या उस पर बेंडिंग लगा रहे हो या टॉर्शन लगा रहे हो मतलब क्या कर रहे हो जिसके वरसे उसमें डिफॉर्मेशन आ रहा है तो हर डिफॉर्मेशन का अलग-लग होगी. Elastic strain energy stored in the beam because of bending निकालना है. बहुत आसान question है, फट से लग जाएगा, बस इसमें बच्चों का एक basic concept clear होना चाहिए, कि हम लोग strain energy निकालते कैसे हैं bending के case में, तो देखो कैसे निकालते हैं, strain energy का formula जो होता है, bending के case में, वो ऐसे होता है, integration करना होता है पुरा 0 से L तक, क्योंकि हर जगा bending हो रही होती है, मतलब यहाँ पे तुम लगाए हो तो यहाँ पे मालनो 0 length है, तो हर जगा bending हो रही होती है, तो हर जगा molecule अपना displace हो रहे होते हैं, तो हर जगा पे strain energy की store हो जाती है हर जगा इस्टोर होती है energy तो इसलिए, ऐसा नहीं है कि जब तुम load हटा होगे, तो सिर्फ इतना ही portion beam का उपर वापस जाएगा, नहीं, पूरा portion वापस जाएगा जो कि proof है, कि अच्छा ठीक है, हर जगा पे energy store होई थी, इसलिए integration में 0 to L डालते हैं, L by 2 तो नहीं डालोगे, या कुछ नहीं डालोगे, सिर्फ सासा फैर डालोगे, अब उसके बाद, इसका जो formula होता है, वो होता है M, देखो एकदम जो basic formula होता है, M, और उसको हम लोग ये जानते हैं, कि जब हमारा जो beam होता है, वो beam जो होता है, वो हर section पे, अलग-अलग moment जो है वो महसूस करता है, अगर उसमें point load लगा हुआ है, मतलब अगर इसका point load लगा हुआ है, तो इस तुम point load के लिए, अगर तुम bmd बनाओगे, तो bmd कैसे बनेगा भाई, एक तुम 0 bmd के line रो कर लो, अब उसके बाद, जब तुम ये load लगाते हो, तो load की लगाने से, अगर बेंडिंग हो रही है, तो इसलिए हम लोगों को हर जगां की उर्जा इंटिग्रेट करना होगा, तो इसलिए हम लोगों को ये समझना होगा, कि अगर बेंडिंग हो रही है, तो इसका मतलब ये हुआ, कि हम लोगों को ये समझना होगा, कि अगर बेंडिंग हो रही ह तो इसका मतलब bending जो है वो length का function है मतलब जो moment है वो length का function है वो constant नहीं है तो इसका मतलब यह जो m है न यह constant नहीं होगा यह function होगा तो इसका मतलब हमको बताना पड़ेगा कि ठीक है किसी section x x पर आप पहले bending चेक कीजिए कि उतने वज़से कितना उसमें energy store हो रहा है ठीक अब उसके बाद हम लोग उस section का length dx मानते हैं हम एकदम basic formula प्यार है एकदम basic formula क्या होता है यू निकालने का एकदम basic formula यह होता है उसका डिवाइट कीजिए और उसका 2e i यह भी xx पर कर दीजिए अब देखो हम लोग जब यह चीज़ कर रहे होते हैं तो इसमें जो i होती है न उ i neutral axis वाला लेते हैं मतलब neutral axis के about जो मिल रहा होता है इसका क्या मतलब बताते हैं यहाँ पर देखो देखो इस हीच को अगर तुम feel करना चाहते हो तो तुमको यह समझना होगा कि तुम्हारा कोई ऐसे करके हम 3D बनाना यह कोशिश करते हैं यह बीम है ठीक है और यह यहाँ पर अपना कैंटिलीवर है अब उसके बाद इसको हम कह रहे हैं neutral axis अब यहाँ पर हम लगा रहे हैं कोई force ठीक है तो उसके बाद यह बीम तुम्हारा ऐसे मोड़ेगा तो इसकी वरसी क्या होगा कि जो उपर का लेयर है वो तो लंबा हो जा चला जाएगा ठीक है लेकिन जो बीच का लेयर है neutral axis वाला वो कहीं नहीं जाएगा तो तुम इस चीज को ऐसे समझा दो कि यह बाहर आ गया यह अंदर चला गया तो यह ऐसे connect करोगे तो यहां से connect हो जाएगा तो अगर तुम फ्रंट पर देखोगे इसको इस वर डिग्रम क की निगालते हैं अब moment of inertia neutral axis के about ही क्यों निगालते हैं क्योंकि यह तुम्हारा right side का जो प्लेट है यह जो प्लेट है इसमें न एक तरह का motion आया है रोटेशनल मोशन आया है वो किसके बाउट आया है इसी लिए जो मेंट अफ इनर्शिया होती है वो निगाला जाता है ठीक तो बस यह तुम्हारा फॉर्मूला है इस फॉर्मूला में तुमको यह जो एम है न वो कॉंस्टेंट नहीं है तो वो एम कितना है वह वो पी अब इसमें देखो कई बार ऐसा हो सकता है कि यह जो आई है ना उसके टम में आंसर दे और कई बार इसके टम में आंसर ना दे हो सकता है कि वो आई की वैल्यू पूटर के आंसर दे तो आई की वैल्यू पूटर के जब आंसर देगा तो आई की वैल्यू तभी तुम निकाल सकते हो, जब इसमें axis define हो, मतलब यह वाल एक्स axis है, यह वाल य एक्स एक्स है, यह जड-axis है, तो म रहने ही जड-axis हो गया हां, इधर जड-axis है है, मतलब जब इस तरह कीसे define हो न, तभी हम लोग I एनफ निकाल सकते हैं, लेकिन फिलहाल इस वाले question में, अगर तुम देखो, तो यहाँ पर i के term में ही answer दिया हुआ है, तो i का tension लेने की जरुरत तो नहीं है, बस हम लोगों को इसको solve करना है, बस वही solve को कैसे करना है, फटा-फट answer डालो और खटा-खट answer आजाएगा, तुमको बस एक ही जिगब integrate क करोगे, और उसके बाद values पूट करोगे, m की value किति पूट करोगे, p into x पूट करोगे, dx को dx छोड़ दो, अब उसके बाद तुम 2e i को ऐसे छोड़ दो, दिमाग में पता रहना चाहिए कि जो i होता है, वो neutral axis के about होता है, अब उसके बाद तुम integrate करो, जब integrate करोगे, हाँ, यहाँ पर mistake होगे, square होता है, m square होता है, ठीक है, तो अब इसको तुम square करो, integrate करो, तो क्या-क्या बाहर निकल रहा, उसको बाहर निकल लो, जो constant इसको बाहर निकल लो, तो यहाँ पे p square 2e i, यह सब constant है बाहर निकल लो, गतम, यह 0 to l डाल दो, अब यहाँ पे x square dx आ गया, अ आगे, तो साफ साथ तुमको दिख रहा है, क्या मिल रहा है, p square lq by 6e i, मिल रहा है, ठीक है, p square lq by 6e i, अब लो, इसको आंसर को चेक कर लेते हैं, यह p square lq by 6e i, यह पेला option करेट हो जाएगा, अब बाहर इसमें को डाउट हुआ, बता ना, टोटल लिए रोग, crystal clear होना चा कि i को कैसे लेना है, इसको कैसे लेना है, क्योंकि एक एक question को detail में जब हम समझा रहे हैं, तो उसका मतलब एक दम first class बनना चाहिए, ठीक है, चलो फिर ठीक है, आगे बढ़ते हैं, यह question तो हो जाएगा आप लोगों से,